गुलाबी नगरी एक बार फिर से गुलजार हो गई, आपको बता दे कि आज से परकोटे के बाजार खुल चुके हैं राजसरकार के आदेश के बाद यहां पर बाजार खुले, 70 दिन के लॉकडाउन के बाद बाजारों में एक बार फिर से रौनक लॉट आई है लॉकडाउन ने पहरी बार परकोटे में ये चूट दी गई चारविदवारी शेत्रों को इसलिए दो शेत्रों में बाटा गया है कंटेमेंटमेंट और बफर जोन में इन शेत्रों को बाटा गया कंटेंटमेंट जोन में फिलहाल कर्फ्यू जारे रहेगा चारदिवारी में 23 कंटेंटमेंट जोन फिलहाल चिन्हित है कंटेंटमेंट जोन में जरूरी चो सेवाय है वो चारे रहेगी 23 इलाकों को शोड़कर बाकी चारदिवारी बफर जोन में डाला किया है बफर जोन में भी कुछ प्रतिबंद लगाए गए है चारदिवारी के पांच बाजारों को फिलहाल के लिए बंद रखा जाएगा परकोचे में सलून, होटेल, सिनेमा और मॉल्स भी बंद रहने वाले हैं कोविन देव जी सबेट सभी धार मिकसल के दौार आठ जून के बाद सरकार इस पर फैसला रख लेने वाली है तीन हजार जवान निगरानी के लिए परकोचे में फिलहाल तैनात है और दुकानदारों को इस दौरान सोशल डिस्टेंसिंग की भी पूरी पालना करनी होगी तस्वीरों में देख सकते हैं आप 71 दिन के लॉक्टाउन के बाच में परकोटे के जो बाजार है उनमें रंगत आज देखने को मिली काफी दिनों के बाद में लॉक्टाउन का जो थोड़ा सा असर है वो यहाँ पर कम देखने को मिला दो धाई महीने के बाद में परकोटे में पहली बार जो रियायत दी गई वो इसी तरीके से दी गई पर कोटे के पूरे क्षेत्र को यहाँ पर दो जोन्स में मानाग बाटा गया है कंटेंट्मेंट जोन और बफर जोन टेई से शेत्रों भी फिलाल पड़ते हैं शारदिवारी से उसके अलावा जितने भी क्षेत्रों हैं वहाँ पर हला की कुछ प्रतिबंद अभी भी है सोशल डिस्टेंसिंग की सभी को पालना करनी होगी मास्क लगाना जरूरी होगा लेकिन एक बार के लिए जो रौनक है गुलाबी नगरी की जिसे कहा जाता है पर कोटिक शेत्र में विशेश तोर पर वो लोट आई है और देखने को मिल रही है तस्पीरों में देख सकते हैं आप पूरे 71 दिन के बाद में दुकानदार अपनी दुकानों पर लोटे सब सफाई वहाँ पर की और अपनी अपनी दुकानों को यहाँ पर खोल कि अपनी आज़ विका को कमाने की यहाँ पर पूरे प्रयास किये जा रहे हैं कंटेंटमेंट जोन जो चारदिवारी में है वहाँ पर कर्फ्यू जारी रहेगा इसी के साथ में चारदिवारी में जो भी होटेल्स, मॉल्स या फिरान्या कतिविधिया है, सिनिमा इत्यादी, वो सब भी अभी बंद रहेगी आठ जून के बाद में गोविन देव जी के मंदर या फिर जो धार्मिक स्थल है उन पर फैसला लेगी प्रुदेश की सरकार कंटेंटमेंट जोन के जो तेईस इलाके हैं उन्हें छोड़ कर रियायत यहाँ पर दी गई वफर जोन उन्हें कहा गया है हलाकी चार दिवारी के जो पांच बाजार हैं उन्हें फिलहाल बंद रखा चाएगा पर कोजे में सलून्स, होटेल और सिनिमा और साथी में मॉल्स भी बंद रहने वाले हैं गोविन देव जी समेत सभी धार्मिक सलों के द्वारा भी बंद हैं आठ जून के बाद में सरकार इस पर पैसला लेगी कि किस प्रकार से ने खोला जाएगा या फिर कुछ समय के बाद ने खोला जाएगा तीन हजार जवान फिलहाल निकराने के लिए पूरे रासधाने के परकोटे में तैनाथ हैं दुकानदारों से प्रतिबंदों को फॉलो करने की हाँ पर अपील की गई सोशल डिस्टेंसिंग और तमाम वो सारी गाइडलाइन जो सरकार इचारी की सभी को उसका ध्यान में रखते हुए अपने अपने कारे करने होंगे चुकी राहत की बाद इसमें इन सभी मामलों में ये है कि पूरे 70 दिन के बाद में परकोटा शेत्र जो है जैपूर का चारदिवारी वहाँ पर जो पहली छूट मिली है काफी जाजा उटसाहित और खुश नजर आ रहे हैं दुकानदार भी इस चीज के चलते और इसी खबर पर अधिक अपडेट के लिए वन समवादा रिशव पांडे फिलहाल फोन लाइन पर जुट चुके है रिश्व एक 70 दिन के पूरे संघर्ष के बाद में एक बार फिर से जो जीवन की आज इविका की पट्री है वो अपनी गती को पकड़ने लगी है इसके लावा क्या जानकारी आपके पैस बिल्कुल देखें एक असर दिन बाद जो कंटेन्मेंट जो बना हुआ था जैपुर्गा परकोटा उसको अप खोन दिया गया है इसके बाजारों में कही ना कही रौनक दिखाई दे रही है और जो परकोटे में जो छूट दी गई जो परकोटे में तैनाच किये गए हैं हाला कि जो दुकानदार हैं को कही ना कहीं सोचल डिस्टेंसिंग की पानला पूरी तरह से करनी होगी इसके साथी साथ आज जून के बाद से परकोटे के अंदर जो मंदिल जी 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 तमाम जानकारी के लिए बहुत चुक्रिया रश्याब वो अफिर दो कि हूँ है, अ किलो है दो किलो है, उल उलो आप है, ऑालेवाराफ़ है, दो कर दो कि अज़ दूजा है.